आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि कैसे आप NPS के टीयर वन व टीयर टू के अंदर अपने pension fund manager different different scheme के लिए अलग अलग चुन सकते हैं। एग्जाम्पल, अभी तक जो आपके पास ऑप्शन थी वो ये थी कि आप इक्विटी, कॉरपोरेट, गवर्नमेंट बॉन्ड व अल्टरनेट इन्वेस्टमेंट हैं, इन सभी के अंदर आपको एक ही PFM यानी पेंशन fund manager रखना होता था। आप इनमें से कोई एक PFM यानी पेंशन fund manager चुनते थे, वो सारी स्कीम्स के लिए एप्लीकेबल होता था। लेकिन अगर आप मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के थ्रू जाएंगे तो मैंने उस वीडियो में बताया है कि आप कैसे करंट टाइम में कौन सा PFM हमें ज़्यादा प्रॉफिट दे सकता है, यानी वो अभी सबसे अच्छी परफॉर्मेंस दे रहा है। मान लिया जाए कि कोई पेंशन fund manager किसी एक स्कीम में अच्छा रिटर्न दे रहा है तो वह बाकी स्कीम्स में भी अच्छा रिटर्न दे, ये ज़रूरी नहीं है। इसीलिए अब आपके पास अलग-अलग स्कीम के लिए अलग-अलग पेंशन fund manager चुनने का ऑप्शन होता है। NPS लॉगिन करने के लिए आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के थ्रू भी जा सकते हैं। यहाँ पर NPS में लॉगिन करने के लिए हमें गूगल क्रोम ऐप ओपन कर लेना है। उसके बाद हमें सर्च में NPS लिखकर सर्च कर लेना है। यहाँ पर जैसे ही हम NPS लिखकर सर्च करेंगे, हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें सबसे ऊपर वाली जो साइट है, सबसे पहली जो साइट है, उस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हम स्क्रॉल डाउन करेंगे और उसके बाद यहाँ पर लॉगिन विद प्राण वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हम स्क्रॉल अप करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं सब्सक्राइबर्स वाला एक सेक्शन दिखाई देगा, हमें लॉगिन कर लेना है। यहाँ पर हमें यूज़र आईडी, पासवर्ड और कैप्चा डालकर I understand that वाले चेकबॉक्स पर क्लिक करके सबमिट कर देना है। दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको अपना लॉगिन करके दिखाता हूँ। यहाँ पर लॉगिन करने के बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर हमें ट्रांजैक्ट ऑनलाइन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद हमारे सामने कुछ ऑप्शंस दिखाई देंगे। यहाँ पर हमें चेंज PFM वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें टीयर टाइप वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। यहाँ पर हम टीयर वन के लिए आपको चेंज करना बताएंगे, तो इसके लिए हम टीयर वन सेलेक्ट कर सकते हैं। आपको यदि टीयर टू के लिए करना है तो आप टीयर टू सेलेक्ट कर सकते हैं।
उसके बाद हमें सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस आपको यहाँ पर दिखेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपने यदि स्कीम प्रेफरेंस चेंज करेंगे तो ये आपका टी प्लस थ्री डेज़ में ये आपका इफ़ेक्टिव होगा, यानी कि आज आप यदि इस रिक्वेस्ट को सबमिट करते हैं तो ये लगभग तीन दिन बाद तक आपका अपडेट होगा। इसके बाद हमें प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो मेरा स्कीम है वो SBI pension fund scheme है, इसमें इक्विटी में मेरा 33 परसेंट है। यहाँ पर SBI pension fund scheme जो कॉरपोरेट है उसमें 33 परसेंट है। एसबीआई पेंशन स्कीम जो गवर्नमेंट बॉन्ड है उसमें 34 परसेंट मेरा सिलेक्शन किया हुआ है। यहाँ पर हम स्क्रॉल डाउन करेंगे चेंज करने के लिए और सबमिट पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद हमें स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपके सामने न्यू इन्वेस्टमेंट स्कीम चॉइस दिखाई देगा। जैसे ही आप एक्टिव पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक पॉपअप दिखाई देगा। यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं कि आप different pension fund manager different asset classes के लिए चूज़ कर सकते हैं। इसके बाद हमें ओके वाले बटन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर ये जो PFM है पेंशन fund manager, ये आपको किस टाइम पे कौन सा सिलेक्ट करना है, इसके लिए एक मैंने सेपरेट वीडियो बनाया है जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप जब ये वीडियो देख रहे हैं उस टाइम पे हो सकता है कि जो मैंने PFM select किया है उसका जो रिटर्न जो है अच्छा ना हो, इसलिए यदि आपको पता करना है कि कौन सा पेंशन fund manager अच्छा परफॉर्म कर रहा है, इसकी जानकारी के लिए आप नीचे दिए गए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो वीडियो का लिंक है उस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। यहाँ पर मैं अपने तीनों पेंशन fund manager है वो अलग-अलग रखने वाला हूँ। यहाँ पर मैं अपना पेंशन fund manager सिलेक्ट कर लूँगा और यहाँ पर मैं स्कीम सिलेक्ट करके अपना परसेंटेज 75 कर दूँगा इक्विटी के लिए। इसके बाद मैं सेकंड वाला सिलेक्ट करूँगा जो कि मैं यहाँ पर Kotak Mahindra pension fund limited को सिलेक्ट कर रहा हूँ, जो कि इस टाइम पे गवर्नमेंट बॉन्ड के लिए अच्छा परफॉर्म कर रहा है। इसके बाद मैं थर्ड ऑप्शन भी कोटक का ही ऑप्शन सिलेक्ट करूँगा। यहाँ पर PFM select करने के बाद हमें सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक कंफर्मेशन के लिए एक पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर हमें सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे नंबर पर और ईमेल पर दोनों पर एक ओटीपी भेजी जाती है, उसमें से कोई सी एक ओटीपी हमें यहाँ पर एंटर कर देनी है। यहाँ पर ओटीपी एंटर करने के बाद हमें सबमिट ओटीपी पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर आप क्लियरली एक्नॉलेजमेंट नंबर और कैप्चर डेट देख सकते हैं।
यहाँ पर हमारी जो रिक्वेस्ट है वो सक्सेसफुली सबमिट हो गई है। यहाँ पर हमारा जो PFM है, पेंशन fund manager है, तीन से चार दिन में चेंज हो जाएगा। दोस्तों, आप भी कुछ इसी तरीके से अपना PFM online घर बैठे चेंज कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।
साथ ही दोस्तों, यदि इस वीडियो से रिलेटेड आपका कोई भी क्वेरी या क्वेश्चन है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you so much for watching.